हम जब मेक उप करते हैं । हमारे चेहरे पर कुछ दाग धबह होते हैं जसको हम थो कंसीलर से हाइट कर सकते हैं तो यहां पर मैं दो कंसीलर पैलेट लेकर आई हूं एक है मेरे पास मार्स का और दूसरा है मेरे पास रोमांटिक ब्यूटी का तो सबसे पहले मैं ले रही हूँ मार्स का कंसीलर यह देखिए इसकी पैकेजिंग कुछ इस टाइब की होगी और यह है मार्स कंसीलर 15 कलर वाइटिनिंग हाइडरेटिंग स्टूडियो 100 परसेंट नेचरल मिनरल्स भी है इसमें आप देख सकते हैं और इसकी जो बैक साइड है वहां पर कुछ कलर्स भी दिये गए है जैसे कि इसकी जो बेस कलर है तो यह सैवन है यह पैलेट शेड डंबर 02 है इसमें और भी शेड पैलेट है आपको जो अच्छा लगे आपके पास नहीं हो वह वाला आप ले सकते हैं तो अब मैं इसको अंदर से दिखा रही हूं इसकी पैकेजिंग को खोल रही हूं उसको तो यह वाइट कलर का पैलेट निगला है रेक्टैंगल में यहां प्रोडक्ट की शेल्फ लाइफ भी दी गई है कितने टाइम तक हम इसको यूज कर सकते हैं और यह क्रीमी पैलेट है बहुत ही स्लिम भी है अब हम इसके कलर्स देखते हैं प्रोडक्ट कैसे हैं तो यह देखिए इसके 15 कलर हैं इसमें सिर्फ टू शेड थोड़े से अलग हैं यही इसका शेड नंबर टू है और इसका यह फर्स कलर में ले रही हूं बहुत ही लाइट बहुत हलका सा ही लिया है मैंने तो काफी क्रीमी है अच्छे से ब्लैंड भी हो रहा है अच्छे से कंसील भी करेगा तो यह प्रोड़क्ट अच्छा है इसी से सिमिलर मेर दूसरा प्रोडेक्ट है मेरे पास रोमेंटिक ब्यूटी का और यह विल्कुल वैसा ही है जैसा मेरा मार्क्स का है तो अब हम देखते हैं तो यह भी 100% नेचरल मिनरल है और रोमेंटिक ब्यूटी का है 15 कलर वाइटनिंग एंड हाइडरेटिंग कंसीलर स्टूडियो है अब पीछे बैक साइड पर कुछ खास नहीं दिया एकस्पायरी देती है और 01 इसका पैलेट नमबर है और 22 ग्रैम में है यह तो बस इतना ही है इसमें और इसके कुछ इंगेडियेंट्स दिये हैं अब हम इसको ओपन करते हैं तो इसके शेड देखिए यह लाइट शेड है काफ यह यह दो आरी माचा पहला है यह दो आज़से तो आपने आपकर नहीं दो फार्क है काफिए उसका वेज़सिंग लेगा सकते हैं तो यह सब कुछ भी कर सकते हैं आपको और इसकी प्राइब क्या है तो आपको इसको डिस्क्रिप्शन में बताऊंगी वही पर आप चेक कर लीजिएगा तो यह वीडियो आपको कैसी लगी अच्छी लगी बुरी लगी कमेंट में जरू बताईए अगर बैल आइकन नहीं दबाया है तो इसको दबाईए वन्दर आपके पास तो भी हमारी नई वीडियो नहीं पहुंच पाएगी